हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran shahpuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। सबसे पहले अगर अभी तक आपने इस चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। इसके साथ साथ अगर आप डेली टैरो रीडिंग में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे मिल जाएगा। और दूसरी बात, अगर ये रीडिंग देखते देखते मन ही मन आप सोच रहे हैं कि आपको कौन से साइन के हिसाब से रीडिंग को देखना चाहिए या फिर कौन सा साइन फॉलो करना चाहिए, सन साइन, मून साइन या असेंडेंट, तो प्लीज़ जिस भी साइन को आप अपना मानते हैं या जिस साइन के साथ आप सबसे ज़्यादा कनेक्ट करते हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप शुरू से अपनी रीडिंग देखते आए हैं, प्लीज़ आप उसी को ही फॉलो करें। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये ट्वेंटी फिफ्थ जनवरी से लेकर थर्टी फर्स्ट जनवरी तक की आपकी टारो रीडिंग्स हैं और टारो प्रेडिक्शंस हैं। तो Sagittarius, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो हमारे पास प्रोफेशनल लाइफ के लिए कार्ड है स्प्रिंग, पर्सनल लाइफ के लिए कार्ड है come to the edge, guidance से आप लोगों के लिए है सन एंड Astrology से आप लोगों के लिए है सन प्लैनेट। तो आप लोगों के लिए इस वीक डबल सन है, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। देखिए, सन कहीं टारो में, Astrology में हैप्पीनेस का कार्ड माना गया है, कहीं क्लैरिटी का कार्ड माना गया है। तो पीछे किसी भी लाइफ के एरिया से रिलेटेड कोई कंफ्यूजन थी, आप क्लियरली नहीं देख पा रहे थे, यहाँ पे सन कार्ड कहता है कि इस वीक एक क्लैरिटी आ सकती है, एक विजडम आ सकती है। और कहीं अगेन मैं कहूँगी सन हैप्पीनेस, जॉय, नॉलेज का कार्ड माना गया है। तो ऐसी एनर्जीज भी किसी लाइफ के एरिया से रिलेटेड इस वीक रह सकती हैं। स्पेसिफिकली अगर हम देखें तो प्रोफेशनल लाइफ के लिए स्प्रिंग का कार्ड अगेन बहुत ही एक पॉजिटिव, बहुत ही एक ब्यूटीफुल एनर्जीज़ की बात करता है। देखिए, स्प्रिंग सब सीजन्स में से बेस्ट सीज़न माना गया है। स्प्रिंग के टाइम पे नई ग्रोथ होती है, नए फूल उगते हैं, नए पत्ते उगते हैं और बहुत ही हर तरफ एक हरियाली होती है, बहुत अच्छी फीलिंग होती है। ठंड ख़त्म होती है और हम लोग बहुत अच्छा फील कर रहे होते हैं। और कुछ ऐसी ही एनर्जीज़ आपकी प्रोफेशनल लाइफ से भी रिलेटेड रह सकती हैं। या तो हो सकता है कोई नई ग्रोथ, कोई नई प्रोग्रेस आपकी प्रोफेशनल लाइफ से रिलेटेड इस वीक रह रहा है, नहीं तो कहीं फ्यूचर के लिए जो भी आप इस वीक कर रहे हैं, आप नई ग्रोथ देख पा रहे हैं, आप नई प्रोग्रेस देख पा रहे हैं। किसी लेवल पे आपको बहुत एक हैप्पीनेस, बहुत एक जॉय भी ये चीज़ दे रही है। और यहाँ पे टी लीफ से हमारे पास कार्ड है फ्लाई, जो कि कहता है a period of ill health. तो देखिए, ये वीकली एनर्जीज़ हैं, मैंने हमेशा कहा है कोई बड़ा मुद्दा नहीं होता है। तो ये कार्ड सिंपली कह रहा है कि अपनी हेल्थ का ख्याल रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। हो सकता है कि आप अपनी प्रोफेशनल लाइफ में बहुत ज़्यादा एफर्ट्स कर रहे हैं, बहुत मेहनत कर रहे हैं और कहीं अपने आप को इग्नोर कर रहे हैं, अपनी हेल्थ के ऊपर अटेंशन नहीं दे रहे हैं।
वो छोटी मोटी चीज़ें भी हो सकती हैं कि आप टाइम से खाना नहीं खा रहे हैं, आप एक्सरसाइज नहीं कर रहे हैं, तो यहाँ पे कार्ड्स आपको रिमाइंड कर रहे हैं, या फिर मैं कहूँगी ये फ्लाई कार्ड आपको रिमाइंड करवा रहा है कि अपनी हेल्थ को भी आप बैलेंस करें और अपनी हेल्थ का ख्याल रखें। पर्सनल लाइफ के लिए हमारे पास कम टू the as का कार्ड है और ये कार्ड मुझे कहता है कि पर्सनल लाइफ से रिलेटेड किसी भी एरिया को लेके आपको ऐसी फीलिंग हो सकती है कि बहुत ज़्यादा अनसर्टेनिटी है, आप क्लियरली नहीं देख पा रहे हैं, बहुत ज़्यादा अनप्रिडिक्टेबल एनर्जीज़ हैं। तो यहाँ पे देखिए कम टू the as का कार्ड कहता है कि इम्पॉर्टेंट है आप लोगों के लिए कैलकुलेटेड रिस्क लेना, और अगर नहीं भी समझ में आ रहा तो एक फेथ, एक ट्रस्ट, एक सरेंडर मोड में रहते हुए आगे बढ़ना। आपने रुकना नहीं है, आपने अगेन मैं कहूँगी आगे बढ़ना है यूनिवर्स पे फेथ करते हुए। और यहाँ पे टी लीफ से आप लोगों के लिए कार्ड है एंजल। तो देखिए आपके सवाल का जवाब भी आपको मिल गया। एंजल कार्ड कहता है स्पिरिचुअल गाइडेंस, तो कोई भी स्पिरिचुअल गाइडेंस या एंजल्स की प्रोटेक्शन आपके लिए अवेलेबल है। तो अगेन मैं कहूँगी कि आप बिल्कुल भी डरें ना या परेशान ना हो, आगे बढ़ते जाएं। और ये कार्ड कहता है प्रोटेक्शन फ्रॉम हार्म, तो कोई चीज़ जो आपको किसी लेवल पे नुकसान कर सकती है उससे कहीं एंजल्स आपको प्रोटेक्ट भी करते हुए दिख रहे हैं। और ये दोनों कार्ड्स मैंने आपको रीड करके बता दिए। सन, एक हैप्पीनेस, एक जॉय इस वीक रह सकती है। और Astrology से सन का कार्ड कहता है कि इस वीक ऑरेंज कलर आप लोगों के लिए लकी रह सकता है और जो दिन अच्छा रहेगा वो है संडे। तो ये था Sagittarius आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।